कई सीटों पर सभी दलों की ओर से कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो रही है। यूपी की मुरादाबाद सीट की बात करें तो सपा ने रुचि वीरा को नामांकन करने के लिए रोका है और एसटी हसन की जगह रुचि वीरा का नाम आया था, जबकि एसटी हसन ने कल ही मुरादाबाद सीट से नामांकन दाखिल कर चुके हैं। कहा जा रहा है कि एसटी हसन का टिकट कटने से आजम खान को नाराजगी है, तो बीजेपी ने वरुण गांधी को इस बार ड्रॉप किया है। वरुण अपनी मां मेनका गांधी के लिए सुल्तानपुर से प्रचार करेंगे, तो कुछ और सीटें ऐसी भी हैं जहां से बीजेपी ने टिकट काटकर नए पर दाव खेला है। लेकिन सवाल अब ये है कि विरोधी खेमे में सीटों को लेकर कंफ्यूजन का सोल्यूशन अभी तक नहीं निकला है। तो आपको बता दें कि यूपी में अभी कई सीटों को लेकर कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। मुरादाबाद से सपा के प्रत्याशी और मौजूदा सांसद डॉक्टर एस टी हसन के टिकट कटने की चर्चा से नाराज समर्थकों ने हंगामा किया है और डॉक्टर एस टी हसन के घर के बाहर प्रदर्शन करते हुए समर्थकों ने रुचि वीरा का पुतला भी फूका है। देखिए, एक ही पार्टी में किस तरीके से दो धड़ बनते हुए नजर आ रहे हैं। ये स्थिति केवल मुरादाबाद में नहीं है, बल्कि रामपुर में भी इसी तरीके की स्थिति देखने को मिल रही है। और चलिए इस पूरे मुद्दे पर करेंगे चर्चा, लेकिन उससे पहले कुछ खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले आपका परिचय उनसे करवा देती हूँ। बीजेपी से प्रवक्ता अश्विनी शाही जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं और तमाम जानकारी के लिए लालचंद मेरे सहयोगी इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। लालचंद, सीधा आपके पास आते हुए, लालचंद देखिए इस वक्त कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन देखने को मिल रहा है, क्योंकि मुरादाबाद से लेकर रामपुर तक की जो सीट है यहाँ पर केवल कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है और एक ही पार्टी में दो धड़ बनते हुए दिख रहे हैं। लालचंद।
बिल्कुल, जिस तरीके से समाजवादी पार्टी में अभी भी प्रत्याशियों को लेकर असमंजस बना हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से आज पहले चरण का जो है अंतिम दिन था नामांकन का और तीन बजे जो है नामांकन प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी, लेकिन उसके पहले देखने को मिल रहा है कि समाजवादी पार्टी में चाहे रामपुर की सीट की बात की जाए और चाहे मथुरा की सीट की बात की जाए, वहाँ पर कहीं ना कहीं अभी भी जो है संशय बना हुआ था और जिस तरीके से वहाँ पर दो दो प्रत्याशी आमने सामने दिखाई दे रहे, एक तरफ जहां एस टी हसन और आ, कहा जा सकता है कि जो आ, आ, रजा जी है उन्होंने जो है अपना नामांकन, इसके बाद बीच में बीरा आ गई थी, उन्होंने नामांकन दाखिल किया था, लेकिन रामपुर की सीट पर भी कहीं ना कहीं असमंजस बना हुआ है। वहां पर भी देखिए जिस तरीके से जिला अध्यक्ष है असीम रजा जी, उन्होंने जाकर वहां से जो है पर्चा ले लिया है। इसके साथ ही जो है दिल्ली के जो जामा मस्जिद के वो अध्यक्ष है उनका भी जो है नाम सामने आया है और महिबुल्ला नदवी, उनका भी नाम सामने आया, उनको भी जो है समाजवादी पार्टी उनके पे भी मोहर लगा रही है। लेकिन अभी तक भी साफ नहीं हो पाया कि आखिर कौन जो है वहां पर जो है अपना पर्चा दाखिल करेगा। यानी कि पहले चरण में ही समाजवादी पार्टी को कहीं ना कहीं झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है, अभी भी असमंजस बना हुआ है। ऐसे में अभी और चरण जो बाकी है, अभी और प्रत्याशियों के नामों की जो घोषणा होनी बाकी है, उसमें कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी कि कैसे जो है समाजवादी पार्टी या इंडिया गठबंधन अपने प्रत्याशियों के नामों का चयन कैसे करती है। लेकिन पहले ही चरण में देखने को मिला है कि जो पहले चरण का नामांकन उसमें ही असमंजस समाजवादी पार्टी नहीं बैठा पा रही है। यही वजह है कि जो रणनीति रणनीति है बीजेपी की वो कहीं ना कहीं सही दिखाई दे रही है, अच्छी दिखाई दे रही है। और यही वजह है कि देखिए किस तरीके से बीजेपी अपने प्रत्याशियों को भले ही टिकट काट दिया हो, लेकिन कहीं ना कहीं किसी का जो बयान है वो उल्टा नहीं आया है। शायद यही वजह है कि पार्टी में जो कहा जा सकता है कि जो नीति है, रणनीति है और जो कहा जा सकता है कि जो व्यवहार है वो उसकी वजह से कहीं ना कहीं भले ही टिकट कटा हो, लेकिन लोग अभी भी जो है उसमें अपने उम्मीद, अपने प्रत्याशियों को जिताने के लिए जीतोड़ मेहनत करने की बात कह रहे हैं। जी।
चलिए ठीक है, अश्विनी शाही जी लगातार मेरे साथ बने हैं, बीजेपी के प्रवक्ता, बहुत स्वागत है अश्विनी शाही जी। अश्विनी जी देखिए, आपने जो है वरुण गांधी का टिकट पीलीभीत से काटा, उनकी जगह पर जितिन प्रसाद को मैदान में उतारा है, क्या कारण रहा? क्या वरुण गांधी का सीएम योगी आदित्यनाथ पर बयान देना उन्हें भारी पड़ गया है, जो पिछले साल उन्होंने बयान दिया था? हम्म।
निशा जी देखिए, बयानों को लेकर और उसको लेकर नहीं चला जाता। भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है जिसमें सभी कार्यकर्ता हैं और नेतृत्व का जो आदेश होता है सिरोधार्य होता है। देखिए, वरुण जी ने कहा है स्पष्ट रूप से कि हम सुल्तानपुर में प्रचार करेंगे। दूसरे दल में होता तो अभी देखिए किस तरीके से लालचंद जी भी बता रहे हैं और पूरी देश की मीडिया बता रही है कि किस तरीके से एस टी हसन और रुचि वीरा ने दोनों ने सिंबल के साथ पर्चा भर दिया। सिंबल कैसे आया दो लोगों के पास? स्थितियां वहां विकराल हो रही हैं। पीडीए का जो ए है ना, उनका अल्पसंख्यक, उसमें फूट पड़ गई है और समाजवादी पार्टी इस समय घोर संकट में चल रही है।
हम्म।
आजम खान जी की नाराजगी स्पष्ट रूप से है। उनकी चिट्ठी जो जारी होती है कि आप अगर वहां पर अध्यक्ष जी चुनाव नहीं लड़ेंगे तो हम लोग चुनाव का बहिष्कार करेंगे, इसका मतलब कि ए उनके खिलाफ हो चुका है और समाजवादी पार्टी जो एक दो सीट पाने की उम्मीद कर रही थी ए के सहारे, वो ए खत्म हो गया। पी और डी ये तो सब हमारे साथ पहले से हैं, यानी कि शून्य का जो है स्कोर करने वाले हैं माननीय अखिलेश यादव जी इस 2024 के चुनाव में। कांग्रेस का तो वोट परसेंटेज है नहीं। गांधी परिवार के अंतिम चश्मो चिराग थे वो अमेठी से भाग गए, सोनिया जी रायबरेली से भाग गए, प्रियंका जी की हिम्मत नहीं हो रही है लड़ने की। यानी कि गांधी परिवार जिसने कांग्रेस की ध्वजवाहक का काम किया वो उत्तर प्रदेश से नदारत है। तो इंडी अलायंस में कुछ सही नहीं है, खास करके उत्तर प्रदेश में। और भारतीय जनता पार्टी का 80 में 80 का जो नारा है वो चरितार्थ होते हुए दिख रहा है योगी जी और मोदी जी के नेतृत्व में। जी।
ठीक है लालचंद, वही बात कर ली जाए वरुण गांधी को लेकर, अगर बात कर ली जाए, हाल फिलहाल तो कोई बयान उनके सामने नजर नहीं आए हैं, लेकिन अगला क्या स्टेप हो सकता है उनका, क्योंकि गांधी, वरुण गांधी का जो है टिकट कट चुका है, अगला क्या स्टेप हो सकता है? आवाज मिल रही है आपको लालचंद? आवाज मिल रही है आपको? चलिए ठीक है, आवाज सुन तक नहीं।
जी।
हाँ हाँ, कंप्लीट कीजिए लालचंद अपनी सेंटेंस को। लालचंद, आवाज मिल रही है आपको मेरी?
हेलो,
हाँ जी, आपकी आवाज मिल पा रही है?
हाँ जी, सवाल करिए।
हाँ जी, हाँ जी। लालचंद देखिए, वरुण गांधी की तरफ से अभी तक कोई टिकट कटने के बाद कोई ऐसा बयान, विवादित बयान तो देखने को नहीं मिला, लेकिन अगला स्टेप क्या हो सकता है वरुण गांधी का?
देखिए, जिस तरीके से बीजेपी बहुत ही समझदारी के साथ अपने प्रत्याशियों को चयन कर रही है, नए चेहरों को भी मौका देती हुई बीजेपी दिखाई दे रही है।
हम्म।
भले ही तमाम जो मौजूदा सांसद है उनका टिकट कटा है, लेकिन अभी तक किसी भी प्रकार से जो खिलाफियत कही जाए या कहा जाए किसी प्रकार से जो है वाद विवाद अभी नहीं हुआ है। लेकिन हाँ, ये जरूर माना जा रहा है कि बीजेपी जिस तरीके से जो है समन्वय बनाकर जो सर्वे कराया था, उसके आधार पर जो क्लस्टर ने जो रिपोर्ट पहुंच दी थी, उसके आधार पर कहीं ना कहीं जो जनता के बीच में जिन सांसद रहे हैं, जिन्होंने काम किया है, जिस तरीके से, चाहे आप देखिए किस तरीके से तमाम लोगों के जो है टिकट कटे, जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य रामचरित मानस को लेकर तमाम विवाद दिए थे, उनकी बेटी संघमित्रा मौर्य का जो है बांदा से जो है बदायूं से जो है उनका टिकट काट दिया गया। इसके साथ ही आप देखिए जिस बीके सिंह का भी टिकट कटा है। इसके साथ ही और देखने को मिल रहा है कि जो मेनका गांधी है उनको कहीं ना कहीं टिकट दिया, लेकिन वरुण गांधी ने जिस तरीके से जो है लग रहा था कि उनका टिकट कट जाएगा, उनका टिकट कट गया है, लेकिन ये माना जा रहा है कि वो अपनी मां के लिए जो है कहीं ना कहीं प्रचार प्रसार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मौजूदा समय में जो है पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं जितिन प्रसाद, उनको जो है पीलीभीत से उम्मीदवार बीजेपी ने बनाया है। तो जाहिर सी बात है बहुत ही सोच समझ के जो है प्रत्याशियों का चयन बीजेपी कर रही है। लेकिन ये जरूर माना जा रहा है कि जो मौजूदा सांसद है उनकी कहीं ना कहीं कार्यशैली को लेकर भी जो सर्वे कराया गया, शायद उसकी वजह से उनका टिकट कटा हो, जो जनता के बीच नहीं जा रहे थे, क्योंकि बार बार चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, उनका ये कहना था कि जो हमारे चाहे विधायक हो चाहे सांसद हो, वो जनता के बीच जाए और जनता की समस्याओं को सुने। और शायद यही वजह है कि जो जनता की समस्याओं को नहीं सुना है, जिस तरीके से सरकार जो है विकास कार्य करना चाहती है और जो जनता के बीच जाकर जो है उनके सुख दुख में साथ रहना चाहती है, उसको लेकर कहीं ना जो काम किया है उसको लेकर जो काम सांसद नहीं किए थे, जो रिपोर्ट तैयार है उस आधार पर ही कहीं ना कहीं बीजेपी टिकट देती हुई दिखाई दे रही है। अभी भी 12 सीटों पर जो है प्रत्याशियों का चयन होना बाकी है, लेकिन उसमें भी माना जा रहा है कि कई प्रत्याशियों का जो है टिकट कट सकता है जो मौजूदा समय में सांसद है। अगर हम बात करें तो बृजभूषण शरण का नाम भी चल रहा है कि जो केसरगंज गोंडा से मौजूदा समय में सांसद है, लेकिन उनका भी टिकट कट सकता है। उन वो भी कहीं ना कहीं नए प्रत्याशियों को बीजेपी जो है शामिल कर सकती है। तो जाहिर सी बात तमाम ऐसे चेहरे हैं, क्योंकि अभी भी बारह सीटों पर जो है प्रत्याशियों के नामों की घोषणा बाकी है बीजेपी की तरफ से। जी।
ठीक है अश्विनी शाही जी, अब बात अगर अधीर रंजन चौधरी की कर ली जाए, एक बयान उनका सामने आया जिसमें उन्होंने वरुण गांधी के टिकट कटने के बाद एक बयान दिया है। उन्होंने कहा कि वरुण गांधी को कांग्रेस ज्वाइन कर लेनी चाहिए। किस तरीके से देख रहे हैं इस बयान को?
अनिशा जी देखिए, एक तो गांधी परिवार ने किसी को इतना अधिकार नहीं दिया है कि उनके बीच में बोलें। अधीर रंजन चौधरी जी को यह अधिकार कब मिला? गांधी परिवार ने अधिकार दिया।
हम्म।
जिस परिवार ने मेनका जी का सामान सड़क पर फेंक दिया था उनके छोटे बच्चे के साथ, क्या गांधी परिवार उनको एक्सेप्ट करेगा? जिस परिवार के किसी भी कार्यक्रम में संजय गांधी जी का और कुछ आ, कोई जो है उनकी फोटो तस्वीर नहीं रहती है, क्या वरुण गांधी जी को वो परिवार स्वीकार करेगा? ऐसा कहीं नहीं है।
हम्म।
ये अधीर रंजन चौधरी जी का जो जो अधीर हो जाते हैं वो उस अधीर होने में ये बयान आया है। मुझे नहीं लगता है, क्योंकि देखिए अभी अध्यक्ष हैं खड़गे साहब। खड़गे साहब ने अभी कुछ दिन पहले एक वो अकाउंट फ्रीज होने वाले पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था इन लोगों ने। खड़गे साहब को पानी पीना था, उन्होंने सोनिया जी की तरफ पानी बढ़ाया, उन्होंने मना कर दिया। फिर यहाँ तक पानी ले आए, तब तक याद आया कि राहुल जी को भी पूछना है हमको पानी, राहुल जी को भी पूछा उन्होंने। ये स्थिति है इन लोगों की गांधी परिवार के सामने। तो उनको उनकी हिम्मत कैसे हुई, उन्होंने कह दिया। उसका ना कोई खंडन आया, ना कोई उसका कोई पुरजोर जो है समर्थन आया, कुछ नहीं। ये उनका अपना अधीर होते हुए बयान आ गया, ऐसा कुछ नहीं है, पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात, माननीय वरुण जी हमारे सांसद थे, हमारे नेता हैं, मेनका जी हमारी नेत्री हैं, सीनियर नेत्री हैं हमारी, और आज ना वो हमारे पार्टी से निकाले गए हैं, ना हमारी पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, ना उनका कोई ऐसा बयान आया है। मैंने पहले भी कहा, तो ये कयास लगाना कांग्रेस के लोग छोड़ दे, क्योंकि कांग्रेस के पास आज कोई प्रत्याशी नहीं है, उत्तर प्रदेश में लड़ने के लिए कोई प्रत्याशी नहीं है। तो अधीर रंजन चौधरी जी ने एक सगुफा छोड़ दिया कि शायद हमारा तीर कहीं लग जाए, लेकिन ऐसा कोई संभव नहीं है। वो हमारे नेता थे, हमारे नेता हैं और हमारे नेता रहेंगे, और बहुत ही प्रबुद्ध। देखिए मैं वरुण जी के बारे में कहना चाहता हूं, मेरा तो जो है उनसे बड़ा जो है कई बार सानिध्य हुआ उनका, उनके जैसा विद्वान और प्रखर राजनेता हमने नहीं देखा और वो पार्टी के लिए पूरी तरीके से डिवोटेड हैं। हिंदुस्तान में पार्टी के लिए वरुण गांधी जी भारतीय जनता पार्टी के लिए पूरी तरीके से डिवोटेड हैं। जिस तरीके से अभी शिवराज सिंह जी को मुख्यमंत्री पद से हटाया गया तो लोगों ने कहा कि अरे क्या होगा इनका, देखिए उनके लिए दूसरी जिम्मेदारी तय की गई थी और उस जिम्मेदारी पर वो जा रहे हैं।
हम्म।
उसी तरीके से वरुण जी हमारे नेता हैं। आज उन्होंने घोषणा, आपने अभी पूछा लालचंद जी से कि अगली क्या, अगला क्या उनका स्टेप होगा, उनका अगला स्टेप ये होगा, मैं बताता हूं।
हम्म।
उन्होंने घोषणा कर दी है कि सुल्तानपुर में हम माता जी का अपने प्रचार करेंगे, हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो वो पार्टी के लिए काम कर रहे हैं, अपने माता जी का चुनाव प्रचार करेंगे, ये बहुत शानदार काम है वो। जी।
ठीक है, चलिए इसी बीच धर्मेंद्र सिंह सपा से प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है सर आपका। धर्मेंद्र जी, क्या हो गया मुरादाबाद से लेकर रामपुर तक की सीट पर सिर्फ कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, दो फाड़ हो गए हैं आप ही की पार्टी के।
नहीं निशा जी, बिल्कुल दो फाड़ नहीं हो गए हैं और अभी आज शाम तक सब क्लियर हो जाएगा कौन कहाँ से लड़ेगा। देखिए हमारी सुरक्षित सीटें हैं एक तरह से, यहाँ कोई लड़ाई नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं। और हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में वोट अपना टिकट मांगने का अंतिम दिन तक हमारे प्रत्येक कार्यकर्ता जो मेहनत करता है क्षेत्र में रहता है उसका हक है। और नेता हमारा, हमारे नेता आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी और हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड लास्ट में तय करता है कि किसको लड़ना है, वो चुनाव लड़ता है। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं ना हमारे वहाँ किसी प्रकार का वो है। ये भारतीय जनता पार्टी है कि अंतिम दिन टिकट काटती है, अंतिम समय में काटती है, जिससे वो कहीं जा न सके। किस तरह से पर्चा खुलवा करके मुख्यमंत्री हटाए जाए, किस तरह से भी वरुण गांधी जी का नाम ले रहे थे हमारे साथी भारतीय जनता पार्टी के, वरुण गांधी जी से क्यों नाराज है? वरुण गांधी जी से इसलिए नाराज है कि उन्होंने किसान आंदोलन का समर्थन किया, किसानों की जायज मांगों के लिए आईना दिखाने का काम किया। उन्होंने संसद के अंदर कहा केवल जुमले और जुमले और गापिस वाली जो बयानबाजी और भाषण है उससे देश नहीं चलता, गरीबों का भला नहीं होता।
हम्म।
सरकार को कोई ऐसी ठोस कदम उठाने चाहिए, ऐसी योजनाएं बनाना चाहिए जिससे देश का बहुसंख्यक जो गरीब है उसका कल्याण हो सके। उन्होंने आर्टिकल्स लिख दिए तमाम जो इनके यहाँ भ्रष्टाचार और जो जन विरोधी नीतियां उसके खिलाफ। तो वरुण गांधी जी को कैसे बर्दाश्त करते हैं? इनके यहाँ डेमोक्रेसी है नहीं। ये तो सिर्फ और सिर्फ दो गुजराती सरदार जो पूरे देश पर चतुरता के साथ कब्जा करके रखे हैं, उनके, उनके इशारे पर भारतीय जनता पार्टी उनके पॉकेट चली गई है।
आ रही हूँ अश्विनी जी। हम्म।
आप बड़े से बड़े नेताओं को देख लीजिए क्या कर रखा है, कोई सम्मान नहीं है। किस तरह से उनको, चूंकि हर जगह पूरे प्रदेश में एक जो एक नेक्सस खड़ा किया है इन लोगों ने, वहां अपना आदमी बैठा करके एक एकदम गूंगा और शांत मुख्यमंत्री जो इनके किसी भी फैसले के खिलाफ बात न कर सके, इनका प्रतिरोध न कर सके, उससे जो है सरकार चलवाना और अपनी पैरेलल व्यवस्था बना करके उनके माध्यम से वसूली कराना, ट्रांसफर पोस्टिंग कराना, ठेके पट्टे कराना, खनन कराना, तो ये ये इसी तरह से केंद्र की सर, केंद्र में बैठ के कुछ इनके एक दो नेता वो पूरे देश को चला रहे हैं।
हम्म। ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है धर्मेंद्र सिंह जी, ठीक है, ठीक है। अश्विनी शाही जी, अभी आपने धर्मेंद्र सिंह जी को सुना, उन्होंने कहा कि वरुण गांधी के टिकट कटने के पीछे का कारण आपकी नीतियों के अगेंस्ट चलना था, इस पर आप जवाब दीजिएगा, लेकिन उससे पहले मैं लालचंद का एक बार रुख करूँगी, मेरे सहयोगी लगातार मेरे साथ बने हुए हैं। लालचंद, जिस तरीके से बात कर ली जाए, देखिए मुरादाबाद सीट पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है, हालाँकि दो नामांकन यहाँ पर हो चुके हैं, लेकिन सस्पेंस खत्म नहीं हुआ क्योंकि 30 तारीख इस दिन जो है नामांकन वापस लेने की तारीख है, तो ऐसे में क्या समझे, किसका नाम वापस ले सकती है पार्टी? क्योंकि अगर बात रुचि वीरा की बात कर ली जाए तो ये काफी जब मीडिया से बातचीत कर रही थी तो काफी लबरेज नजर आ रही थी, काफी कॉन्फिडेंट नजर आ रही थी, तो ऐसे में अभी सस्पेंस खत्म नहीं हुआ है इस मुरादाबाद सीट पर। लालचंद।
बिल्कुल अभी सस्पेंस नहीं खत्म हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से पहले ही चरण में प्रत्याशियों को लेकर समाजवादी पार्टी के अंदर कहीं ना कहीं संशय बना हुआ है, ऐसे में कहीं ना कहीं ये जरूर देखा जा सकता है कि अगर एक नेता को टिकट नहीं देते हैं तो दूसरा नेता नाराज होता है, दूसरा नेता को टिकट नहीं देते हैं तो जो है पहले वाला नेता नाराज होता है। तो जाहिर सी बात है कि इस चीज को खत्म करना होगा। जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में लगातार जो पहले इंडिया गठबंधन के बीच सीटों को लेकर जो है घमासान मचा रहा, तमाम तरीके के समझाने की कोशिश की गई, एक दूसरे को वार पलटवार भी देखने को मिला, लेकिन टिकट को लेकर कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच लगातार घमासान मिला। लेकिन जब प्रियंका गांधी बीच में आई तब जाके सीटों का जो है बंटवारा हो सका। लेकिन अभी भी जिस तरीके से कांग्रेस ने अभी पूरी सीटों पर अपने उम्मीदवार को नहीं उतारी है, समाजवादी पार्टी भी अभी नहीं उतार पाई है, तो जाहिर सी बात है अभी भी टिकट प्रत्याशियों को लेकर संशय फंसा हुआ है। जिस तरीके से मुरादाबाद के की सीटों को लेकर सामने आया, इसके बाद रामपुर की सीट में जो है घमासान मचा हुआ है, तो जाहिर सी बात है तीन बजे का समय है, कौन जो है पर्चा दाखिल करेगा, क्योंकि अभी आप देखिए जिस तरीके से नदवी साहब अखिलेश यादव के साथ फोटो वायरल हुई उनके उनकी, और बताया जा रहा है कि वो भी पर्चा दाखिल करने पहुंच रहे हैं। एस टी हसन और जो बीरा है वो पहले ही जो है पर्चा दाखिल करने पहुंच रहे हैं। जाहिर सी बात है तमाम चीजों को लेकर जो है संशय बना हुआ है। वहीं रामपुर की बात करें तो जो जिला अध्यक्ष है असीम रजा, वो भी पर्चा दाखिल करने पहुंचे हुए हैं।
ठीक है,
तो जाहिर सी बात है तमाम चीजों को लेकर संशय फंसा हुआ है, इन सब चीजों को क्लियर करना होगा, क्योंकि लोकसभा चुनाव को लेकर जिस तरीके से सत्ताधारी पार्टी लगातार जो है प्रचार प्रसार कर रही है, अपने प्रत्याशियों का चयन भी जो है सही तरीके से करती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में विपक्षी दल को कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत करना होगा, क्योंकि इस बार जो टक्कर है वो कहीं ना कहीं एनडीए और इंडिया के बीच में।
चलिए ठीक है लालचंद, वापस आपके पास मैं लौटूँगी। अश्विनी शाही जी का एक बार मैं रुख करूँगी। अश्विनी शाही जी क्या कहेंगे, अपनी बात कंप्लीट कीजिए, आप कुछ कह रहे थे। ठीक है लालचंद। हम्म।
कह रहा हूँ कि सीधा आजम खां जी का और अखिलेश जी की तनातनी चालू हो गई है। धर्मेंद्र भाई को वो देखना चाहिए। वरुण गांधी जी ने तो घोषित कर दिया टिकट नहीं मिला तो जा रहे हैं। आप एक एक जगह दो दो आदमी को सिंबल दे रहे हो। लालचंद जी आपकी जानकारी में थोड़ा सा और बढ़ा देता हूं, मेरठ में भानु प्रताप जी का भी टिकट वापस हो रहा है समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी का। इन लोगों के यहाँ क्या स्थितियां हो रही हैं, लट्ठम लट्ठ वहां पर जुतम पैजार होने की नौबत है। आज बताइए धर्मेंद्र जी, दो व्यक्तियों को सिंबल आपने कैसे दे दिया? रुचि वीरा जी को सिंबल दिया, उसके बाद एस टी को भी सिंबल दिया आपने, और दोनों लोगों ने पर्चा दाखिल किया है। आपके यहाँ ये दोनों जो आप कह रहे हैं ना कि हमारी जो है सुरक्षित सीटें हैं, ये सुरक्षित सीटें हमने घनश्याम लोधी जी ने एक सुरक्षा आपकी खत्म कर दी वहां, और इस बार ये भी सुरक्षा आपकी खत्म हो रही है क्योंकि आजम खां जी खुला विरोध कर रहे हैं माननीय अखिलेश जी का, और आजम खां जी का विरोध वहां पर आपका जो पीडीए का ए है ना, ए को निकाल कर बाहर करेगा और समाजवादी पार्टी को जीरो ले आएगा।
हम्म।
भानु प्रताप जी वहां पर क्या करेंगे? स्थितियां अखिलेश जी अभी टिकट अपने लोगों की घोषित नहीं कर पाए हैं। तो समाजवादी पार्टी में अंतरकला बहुत है। और रही सम्मान की बात, तो वो दिन याद कर लीजिए धर्मेंद्र भाई, जिस दिन माइक छीनकर माननीय मुलायम सिंह जी को बैठाया गया था, कितना सम्मान करना जानते हैं, उनसे पूछिएगा, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो सम्मान और उसकी बात छोड़िए, पहले देखिए कि आपका विरोध आजम खां किस तरीके से खुला कर रहे हैं, उनको कैसे मनाएंगे। सीटें तो आपकी गई, हम 80 में 80 जीत कर आ रहे हैं।
ठीक है धर्मेंद्र सिंह जी, आप कह रहे हैं कि आपकी दोनों सुरक्षित सीटें हैं, लेकिन देखिए सुरक्षित सीटें तो तब होंगी ना जब आप ही के लोग इसे तोड़फोड़ करने में लगे हैं। सीट में दो फाड़ हो चुकी है इन दोनों सीटों में। बीजेपी तो आप छोड़ दीजिए, उसकी तो दूर दूर तक बात ही मत कीजिए, आपके खुद के लोगों का यहाँ पर जो है यहाँ पर तोड़फोड़ देखने को मिल रही है।
देखिए, आजम साहब से कोई किसी प्रकार का कोई मतभेद नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी वाले प्रोपेगेंडा फैलाते हैं, वो इनका पुरानी इनकी सगल है, आदत है। आजम साहब से पूछ करके अब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पूरे प्रदेश में जनता की मांग है, क्षेत्र वहां उनके कार्यकर्ताओं की, हमारे नेताओं की इच्छा रहती है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लड़ें। वहां से जरूर कहा गया था कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव लड़ें, लेकिन जब पार्लियामेंट्री बोर्ड और पार्टी ने तय किया होगा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को नहीं लड़ना, स्वाभाविक है किसी स्थानीय को या किसी नेता को लड़ाया जाएगा। किसको सिंबल दिया जा रहा है, क्या हो रहा है, अभी शाम को आपको सब क्लियर हो जाएगा कौन लड़ेगा और हमने किसको सिंबल दिया है हमको पता है। ये भारतीय जनता पार्टी से पूछ के हम नहीं देते हैं ना उनको इसमें किसी प्रकार।
धर्मेंद्र भाई, रुचि वीरा जी ने कहा है कि मैं फार्म बी के साथ पर्चा दाखिल कर रही हूं।
दूसरी बात, दूसरी बात, हाँ सुन लीजिए, दूसरी बात सम्मान की बात कर रहे हैं साई जी।
रुचि वीरा जी जी।
अरे सम्मान तो आपके यहाँ आडवाणी जी मंच पर किस तरह से आंखों में आंसू भर करके खड़े थे और आपके अहंकारी प्रधानमंत्री जी ने युग पुरुष का नमस्ते नहीं लिया। अहंकार तो आपका दिखता है। उत्तर
देखिए आवाज भी गायब हो गई आपकी, इसीलिए जो है गलत बोल रहे थे आप।
चलिए चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया आप तीनों का, आप तीनों हमारे साथ जुड़े और तमाम जानकारी लालचना आपने हमें दी और तमाम चर्चा के लिए आप हमारे साथ जुड़े, बहुत शुक्रिया। और इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही जहाँ पर गाजियाबाद सीएम योगी आदित्यनाथ का गाजियाबाद दौरा रहने वाला है। आपको बता दें कि गाजियाबाद में प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में शामिल होंगे। गाजियाबाद में दीनदयाल ऑडिटोरियम में होगा सम्मेलन। प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में तमाम उद्यमियों सहित कई लोग होंगे एकत्रित। ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं जहाँ पर गाजियाबाद दौरे पर रहने वाले हैं सीएम योगी आदित्यनाथ। ये बड़ी जानकारी, सीएम योगी आदित्यनाथ का गाजियाबाद दौरा और इसी के साथ गाजियाबाद में प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में शामिल होंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। और
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज गाजियाबाद दौरे पर हैं। आपको बता दें कि नेहरू नगर स्थित पंडित दीनदयाल ऑडिटोरियम में प्रबुद्ध वर्ग को संबोधित करेंगे। हम इस वक्त ऑडिटोरियम के बाहर मौजूद हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि तमाम पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुँच चुके हैं और सिक्योरिटी को लेकर भी तमाम सक्रिय हैं, पुलिस वाले लगे हुए हैं। गेट पर तमाम भारी पुलिस बल मौजूद है। गाजियाबाद के तमाम बड़े अधिकारी बार बार दौरे करने आए हैं। अगर आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ पंडित पंडित दीनदयाल ऑडिटोरियम में प्रबुद्ध वर्ग के सम्मेलन को संबोधित करेंगे। इसमें शहर के शिक्षक, अधिवक्ता, प्रोफेसर, इंजीनियर, डॉक्टर समेत प्रबुद्ध वर्ग के करीब 1500 लोग शामिल होंगे। आपको ये भी जानकारी दे दें कि मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर दोपहर साढ़े तीन बजे गाजियाबाद पुलिस लाइन में उतरेगा। उसके बाद वे कार से पंडित दीनदयाल ऑडिटोरियम में पहुंचेंगे और यहाँ 45 मिनट तक प्रबुद्ध वर्ग को संबोधित करेंगे। 15 मिनट गाजियाबाद के सभी जनप्रतिनिधियों के साथ लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर अलग अलग तरह लोगों से बात करेंगे। यहाँ मुख्यमंत्री सीधे हिंडन एयरपोर्ट जाएँगे और वहाँ से राजकीय वायु यान से लखनऊ के लिए रवाना हो जाएँगे। इस आपको बता दें कि राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अग्रिम लोकसभा चुनाव को लेकर गाजियाबाद दौरे पर हैं और यहाँ प्रबुद्ध वर्ग के साथ संबोधित करने के साथ साथ ज़िले के तमाम बड़े नेताओं को भी संबोधित करेंगे और आने वाले चुनावों के बारे में तैयारियों का जायजा लेंगे। गाजियाबाद आकाश गर्ग, नेटवर्क टेन।